बॉलिवूड में इंदीनों बस एक ही फिल्म की चर्चा जोरों पर सुनाई दे रही है और फिल्म है संजेदत के जीवन पर आधारित मूवी संजू वहीं इस फिल्म के जर्य संजेद के जीवन में कुछ अंचोए पलों को दिखाया जाएगा जिसे संजेद के जीवन में कई ऐसे सक्स रहे जिसके बारे में सिर्फ उनके करीबी लोग ही जानते हैं वहीं अगर बात करें तो उन लोगों का उनके जीवन में बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंस है आज हम आपको उनी लोगों के बारे में बताने वाले हैं इसके साथ ही ये भी बताएंगे कि कौन सा एक्टर, कौन सा सक्स, कौन सा किरदार कर रहा है इस मूवी के अंदर पहले हैं सल्मान खान, संजय के जीवन में सल्मान खान एक वक्त काफी महत्वर रखते थे संजय और सल्मान खान की दोस्ती एक वक्त पर पूरी बी टाउन में मशूर थी दोनों कई फिल्मों में एक साथ काम भी करते थे, वहीं यही नहीं सल्मान ने संजय को हर बुरे वक्त में साथ दिया लेकिन कुछ बातों के चलते दोनों के रिष्टे में दरारा गए वहीं एक वक्त ऐसा भी आया कि जब ये जिगरी दोस्त एक दूसरे की शकल भी देखना पसंद नहीं करते थे संजु की बायोपिक में सल्मान का किरदार जिम सरब निवा रहे हैं दूसरी है टीना मुनीम फिल्म में सोनम कपूर के पोस्टर के सामने आने के साथ ही लोगों को पता चल गया कि संजय की जो लाइफ में टीना मुनीम भी रही है टीना संजे के बच्पन की दोस्त होने के साथ ही उनका पहला प्यार भी रही फिल्म में टीना का किरदार सोनम कपूर निवा रही है बता दें कि टीना और संजे ने एक साथ फिल्म रॉकी में काम किया था टीना की वज़े से संजे एक साथ सडक पर पागलो की तरह रोई थे अब बात करते हैं विक्की कॉशल की तो हाली में रिलीज वे पोस्टर में एक्टर विक्की कॉशल का लुक सामने है इस फिल्म में संजे यानि रनबीर कपूर के दोस्ट का किरदार आदा करने वाले हैं विक्की कॉशल हाली में जो है निर्देशक राजकुमार हिरारी ने इस पोस्टर का और ट्वीट करते हुए शेर करके लिखा गे विक्की कॉशल से मिली है एक बहतरी नेक्टर जिसने काम करने में उनके साथ मज़ा आ गया वे संजु के बेस्ट फ्रेंड का रोल निभा रहे हैं उसके बाद आती है अनुश्का शर्मा संजु की बायोपिक में अब अनुश्का का लुक सामने है उनको पोस्टर में देखकर सभी के मन में एक सवाल उठ रहा है कि आकिर अनुश्का किसका किरदार निभाती नजर आएंगी खबरों की माने तो संजे की जीवन में एक महिला पत्रकार थी जिसने संजे का काफ़ी साथ दिया अनुश्का उसी जनलिस्ट का किरदार में बाती हुई नजर आएंगी या फिर अनुश्का उनकी लॉयर का किरदार भी ने बा सकती है अनुश्का फिल्म में बहुत थोड़े ही समय के लिए दिखाई देंगी अब बात करते हैं मादूरी दिक्षित की तो मादूरी दिक्षित का जो किरदार है वो काफी ज्यादा संजे के जिंदिगी में एहम रखता है वहीं मादूरी और संजे की लव स्टोरी बहुत मशूर है इस फिल्म में मादूरी का किरदार करिश्मा तन्नारी भारे वाली है और विखबरों के लिए सब्सक्राइब करें देखो देखो और जुड़े हैं हमारे साथ करें मिली की आपको बॉलीवूर्ट से जुड़ी है खबर सबसे पहले